लिम्रा न्यूज हम दिखाते हैं सच देश प्रदेश की सची खबरों के लिए देखते रहे लिम्रा न्यूज बहुत शुक्रिया, कोई तोड नहीं इस आंधी का, कोई तोड नहीं इस आंधी का, ये है दौर प्रियंका गांधी का दीदी आज अपनी ससुराल आई हैं, और मुरादाबाद अपनी बहु का स्वागत जिस तरह कर रहा है, वो यतिहासिक है, आस्मान से बारिश की भूंदे बरस रही हैं, लेकिन दीदी आपने देखा कि आपकी ससुराल के लोग डटे हुए हैं, आज इन्होंने मौसम की परव छोड़ दी, ये बस ये सोचा कि आज बहु आ रही है और बहु का इस्तक्बाल करना है, मैं चाहता हूँ कि एक बार जोरदार ताली बजा करके आप पूरे सूबे को ये बताएं कि आप दीदी के साथ खड़े हैं, मुझे स्वागत भाशन करना था, लेकिन दीदी का हेलिक आप्टर जल्दी टेक आफ होना है, मैं सिर्फ एक नजम के दो तीन मिसरे सुना देता हूँ, कोई भाशन नहीं दूँगा, भाशन आपने बहुत सुन लिया, नजम में बस ये सुनाता हूँ कि आप ये समझें कि दीदी कह रही हैं पूरे सूबे से, प्रियंका जी पूरे सुगात में दो, यहां से वहां तक, मैं जब मिसरे पढ़ रहा हूँ, आपकी तालियों का शोर पूरे देश में जाना चाहिए, के बेती बन कर मांग रही हूँ, लाओ मुझे सुगात में दो, लाओ मुझे सुगात में दो, सब को यूपी दे कर देखा, अब बेटी के सवाल उठाते हैं लोग के प्रियंका जी आई, क्यों आई, कैसे आई, मैं एक मिसरा बढ़ता हूँ, के जो मुझे से ये कहते हैं के कौन भला मैं होती हूँ, तयार रहना, जो ये प्रशन उठाते हैं के कौन भला मैं होती हूँ, उनसे कहो, राजियू की बिटिया और हूँ, के अपनी आँखों के आँसु भी लाओ मुझे सौगात में दो, बेटी बनकर मांग रही हूँ, यूपी मेरे हाथ में दो, बेटी बनकर, के पूरा भारत बेच दिया, कैसे ब्यापारी बैठे हैं, सतर साल में कॉंग्रेस ने क्या दिया, एक दिन संसत में मोदी जी ने कहा, क्या दिया सतर साल में कॉंग्रेस ने, बगल में राहुल जी बैठे थे उन्होंने का, पलट के अपने लोगों से कि मत बता ना, जो बताओगे ये उसको भी बेच देंगे, इनका काम सिर्फ बेच कि पूरा भारत बेच दिया कैसे ब्यापारी बैठे हैं दिल्ली से लखनव तलक नफरत के पुजारी बैठे हैं दिल्ली अब के दिल्ली अब की छीनेंगे पर लखनव 새 के साथ में दो बैठे बनकर मांग रही हूँ लाओ मेरे हाथ में दो सबुक और अंतिम पंग्तियां और इसी के साथ आप से विदा लूँगा मैं चाहूंगा कि इन अंतिम पंग्तियों पे एक भी हाथ खामोश नहीं रहेगा आखरी पंग्तियां के यूपी से मेरा बेटी का और बहू का रिष्टा है के यूपी से मेरा बेटी का और बहू का रिष्टा है सिर्फ सियासी नहीं यहां से मेरा लहू का रिष्टा है अपना होसला अपनी हिम्मत इस मुश्किल हाला तुमें दो सब को यूपी दे कर देखा अब बेटी के हाथ में दो बेटी बन कर आदनिया दीदी का एक बार फिर से बहुत आभार प्रकट करता हूं